सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। सत्रह जुलाई को सावन का दूसरा सोमवार पड़ रहा है। केवल और केवल सावन के दूसरे सोमवार के दिन आप ये उपाय कर सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में जितने भी दुख हैं, तकलीफ़ है, या कोई आपको ऐसा लगता है कि ये इंसान मेरा बुरा चाहता है, ये व्यक्ति मेरा बुरा चाहता है, तो बस ये आखिरी मौका है जब आप सावन में उपाय कर सकते हैं। उसके बाद ये मौका आपको महाशिवरात्रि, जो कि फरवरी मार्च में आती है, उसमें ही मौका मिलेगा। केवल साल में तीन बार होता है जब आप बेलपत्र और एक धतूरा भगवान शंकर को समर्पित कर सकते हैं। वैसे तो धतूरा प्रतिदिन भी समर्पित किया जा सकता है, लेकिन जो बेलपत्र, जो सात कांटे होते हैं बेलपत्र के, जो बेलपत्र के कांटे होते हैं वो केवल तीन घड़ी, तीन पहर, तीन नक्षत्र ही होते हैं ऐसे जब आप बेलपत्र के कांटे समर्पित कर सकते हैं, जो बेलपत्र के वृक्ष में कांटे होते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये बेलपत्र के कांटे, ये जो कांटे हैं केवल तीन बार ही समर्पित करते हैं। सबसे पहला सबसे पहला जो दिन होता है, वार होता है, घड़ी होती है, वो होती है महाशिवरात्रि। महाशिवरात्रि के दिन आप ये बेलपत्र और धतूरा, बेलपत्र के कांटे और धतूरा समर्पित कर सकते हैं आपकी ज़िंदगी और दुख को, ज़िंदगी से दुख को समाप्त करने के लिए। दूसरा जो वैशाख महीना आता है, वैशाख महीने की दोनों प्रदोष, शुक्ल पक्ष की प्रदोष और कृष्ण पक्ष की प्रदोष, इन दोनों प्रदोष के दिन भी बेल पत्र के कांटे और धतूरा समर्पित करते हैं। महाशिवरात्रि के दिन भी दिन के बारह बजे, वैशाख महीने की प्रदोष वाले दिन भी बारह बजे, या फिर अगर बारह बजे नहीं जा सके दिन के बारह बजे तो शाम को प्रदोष काल में। एक समय और होता है, जैसे महाशिवरात्रि पे आप ना कर पाए समर्पित, तो जो वैशाख महीने में शिवरात्रि आती उस शिवरात्रि पे भी आप समर्पित कर सकते हैं। वो केवल तब ही होंगे जब आपने महाशिवरात्रि पे समर्पित नहीं किए होंगे। और तीसरा जो केवल अंतिम और आखिरी होता है वो होता है सावन महीने का दूसरा सोमवार। सावन महीने के दूसरे सोमवार के दिन ये बेलपत्र के कांटे और धतूरा भगवान शंकर को समर्पित किया जाता है। तो यदि आपके जीवन में कोई दुख तकलीफ चल रहा है, बहुत परेशान हो रहे हो, तो जिस व्यक्ति से परेशान हो उस व्यक्ति का नाम लेके समर्पित करो, या फिर उस व्यक्ति का नाम लिए बिना ही आप सात कांटे बेलपत्र के आपको सात कांटे लेने होंगे और एक धतूरा लेना होगा। एक धतूरा लीजिए। गुरुजी ने कथा में केवल यही बताया है, तीन घड़ी तीन नक्षत्र जो मैंने आपको बताया केवल वही है। यदि आपको ऐसा लगता है कि मैं गलत बता रहा हूँ तो आप यूट्यूब पे सर्च कीजिएगा, धतूरा और बेलपत्र के कांटे कब समर्पित कर सकते हैं। गुरुजी की एक दस मिनट की क्लिप आएगी, उस दस मिनट की क्लिप में आप देखना गुरुजी ने साफ बोला है कि तीन घड़ी, तीन नक्षत्र, तीन पल है जब धतूरे के कांटे, क्षमा कीजिए, धतूरा और बेलपत्र के कांटे समर्पित होते हैं। तो अब जो सावन का दूसरा सोमवार है उस दिन आपको ये बेलपत्र के सात कांटे लेने हैं और एक धतूरा लेना है। ये दोनों वस्तुएं आपको भगवान शंकर के शिवलिंग पे समर्पित करनी है। लेकिन समर्पित करने का भी एक विशेष समय है, वो समय है रात्रि को दस बजे से लेके बारह बजे के बीच में। अब यदि आपके आसपास कोई मंदिर खुला हो, खुल रहा हो या आप जानते हो जिस मंदिर में कि ये मंदिर बारह बजे तक खुला रहता है, तो आप उस मंदिर में जाके सात कांटे और एक धतूरा दोनों को अपने हाथ में लेके एक साथ भगवान शंकर के शिवलिंग पे समर्पित कर दीजिए। यदि मंदिर बंद रहता है तो आपके घर में जो शिवलिंग हो उस शिवलिंग के ऊपर भी आप ये उपाय कर सकते हैं। इसके बाद में ये उपाय एक बार और हो सकेगा, क्योंकि इस बार दो सावन है, अधिक मास का जो सावन है, जब अधिक मास का सावन प्रारंभ हो जाएगा तो उसके दूसरे सोमवार के दिन आप ये उपाय कर सकते हैं। तो ये जो उपाय है आपकी ज़िंदगी के दुख और कांटे समाप्त करने के लिए है। अब दूसरा उपाय, यदि किसी व्यक्ति को बड़ा रोग हो गया है, बीमारी हो गई है और या फिर महिलाओं को period pcod से संबंधित कोई भी समस्या हो, तो प्रतिदिन एक दुर्वा और एक बेलपत्र। दुर्वा कौन सी होती है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जिसको दुर्वा, दूबा या हरी घास कहा जाता है। दुर्वा, दूबा या फिर हरी घास कहा जाता है। ये एक केवल आपको एक घास लेनी है और एक बेलपत्र लेना है। अब इस एक दुर्वा को लेकर सबसे पहले शिवजी पर एक दुर्वा समर्पित कीजिए, शिवजी यानी कि शिवलिंग पर एक दुर्वा समर्पित कीजिए और उसके बाद में एक बेलपत्र समर्पित कीजिए। ये दोनों समर्पित करने के बाद कलश से, एक कलश से जल समर्पित करना है, बिल्कुल धीरे धीरे, और जो जल भगवान शंकर के शिवलिंग से बहकर गिरेगा उस जल को आपको उस कलश में झेल लेना है। थोड़ा सा ही जल हो तो भी चलेगा। उसके बाद घर आकर उस कलश का जल पीना है। जल पीते समय नंदीश्वर महादेव एक बार याद कर लीजिए, नंदीश्वर महादेव का स्मरण जरूर करना है। नंदीश्वर महादेव का वैसे तो गुरुजी ने बोला है कि आधे चम्मच से भी आधा चम्मच यदि आप पिलाएंगे तो उनकी किडनी, लीवर या फिर कोई कैंसर जैसा रोग हो गया है या फिर period नहीं आ रहा, pcod की दिक्कत है, ऐसा कोई दिक्कत है, वो भी ठीक हो सकती है। लेकिन यदि आप जल पी सकते हैं तो ये जल नंदीश्वर महादेव का नाम लेके ज़रूर पीजिए पीजिए। आपकी किडनी लीवर से या फिर महिलाओं को किसी भी समस्या, महिलाओं को होने वाली कोई भी समस्या जिससे वो परेशान रहती है, वह भी दूर हो जाएगी। सावन के प्रत्येक दिन आप ये उपाय कीजिए, सोमवार से लेके शुरू कीजिए और जब तक आपकी बीमारी ठीक ना हो तब तक उपाय करते लीजिए। एक दुर्वा एक बेलपत्र प्रतिदिन समर्पित कीजिए। पहले दुर्वा, बाद में बेलपत्र समर्पित करना, फिर जल चढ़ाना और जो जल आ जाए उसको कलश में लेकर घर ले आना, नंदीश्वर महादेव का नाम लेके उस जल को पीना, तो आपकी जितनी भी बीमारी होगी वह समाप्त हो जाएगी। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।